हेलो दोस्तों, मैं हूं Vaibhav Sharma और Nurture Classes के माध्यम से आज हम जो Geography के हमारे NCERT के mcq हैं उनको हम आज 26 लेक्चर को डिस्कस करेंगे, जिसमें हम डेली बेसिस के तरह 5 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। और ये हमारी INSTAGRAM CHANNEL लिंक है, इसको ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से क्लिक करना, आप इंस्टाग्राम पे पहुंच जाएंगे। ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं डेली बेसिस की तरह अपने 5 क्वेश्चन। तो ये रहा हमारा पहला क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है, which among the following is the is are the part of the western coastal plain. मतलब कह रहा है नीचे आपको 4 ऑप्शन दिए गए हैं और बताना है कि जो वेस्टर्न कोस्टल प्लेन है, जो आपका पश्चिमी तटीय मैदान, ये जो भारत का आपका पेनिनसुलर वाला पार्ट है ना, पेनिनसुलर पार्ट, तो ये वाला वेस्टर्न कोस्टल प्लेन, ये वाला प्लेन, ये इसका बताना है आपको, एक ये और ये ऐसे करके ना। तो इस पे बताना 4 ऑप्शन दिए। एक तो आपका दिया कोकणन कॉस्ट, मतलब कोकणन, कोकणन तट, कह रहा कन्नड़ तट, फिर कह रहा मालाबार, और लास्ट पे कह रहा आपका कोरोमंडल, कोरोमंडल। तो ये कह रहा 4 आपको कोस्टल एरिया दिए, कॉस्ट दिए गए हैं, तट दिए गए हैं, इनमें बताना है इनमें से कौन से आपके वेस्टर्न कोस्टल प्लेन है, वो आपके पश्चिमी तटीय मैदान है। तो आपके नीचे आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है। अच्छा, इस चीज को जरूर ऑब्जर्व करना क्योंकि क्वेश्चन में कभी कभार इनकरेक्ट भी पूछ लेता है, आप तो सही मारते हो लेकिन वहां पे कुछ और होता है। ठीक है, तो आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो 4 ऑप्शन दिए गए हैं, चलिए एलिमिनेशन से करने की कोशिश कीजिए अगर हो सकता है तो। देखो <coughs> दो तो सब में है, दो तो हो गए। अब चलिए वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद से अटेंड करने की कोशिश कीजिए। हम इसका आंसर देखते हैं क्या है। ये रहा हमारा भारत का पेनिनसुलर रीजन कोस्टल प्लेन, इधर आपका है अरेबियन सी, इधर आपका बे ऑफ बंगाल। अरेबियन सी में अगर हम ऊपर से नीचे आए, जब हम ऊपर से नीचे आते तो ये आपका कच्छ वाला रीजन, गल्फ ऑफ कच्छ है आपकी, इसके बाद काठियावाड़ रीजन, इसमें हम अभी क्वेश्चन पूछ चुके हैं, ये आपकी वे ऑफ खंबात है। अब जब नीचे आते हो तो ये वाला जो कोस्टल रीजन है आपका, इस वाले कोस्टल रीजन को क्या कहते हैं, जो आपके गुजरात से चल के आपके कहां तक पड़ता है, आपके गोवा तक पड़ता है। गुजरात से लेके गोवा ये वाला जो रीजन पड़ता है, इस रीजन को कहते हैं कोकणन कोस्ट। अच्छा, कोकणन कोस्ट में ही कन्नड़ वाला आ जाता है नीचे, ये वाला, ठीक है। तो गुजरात से लेके अब ये डिवाइड है पूरा, तो गुजरात से लेके गोवा तक को आपको कहते हैं कोकनन, कोंकण, कोंकण कोस्ट।
और फिर आपका गोवा से लेके आपका जो पड़ता है मैंगलोर तक, ये है मैंगलोर, और मैंगलोर तक जो आपका पड़ता है उसको हम कह देते हैं क्या, उसको हम कह देते हैं कन्नर कॉस्ट, कन्नर कॉस्ट। और फिर आपका मैंगलोर से लेके नीचे आपका केप ऑफ कोमोरिन तक पड़ता है, जो आपका ईस्टर्न घाट का पार्ट है ये केप ऑफ कोमोरिन, यहाँ तक जो आपका कॉस्ट पड़ता है उसको हम कहते हैं मालाबार कॉस्ट। और मालाबार कॉस्ट आपका पूरा कहाँ पे है, आपका ये केरला में देखने को मिलेगा। अब मालाबार कॉस्ट पे देखो लेगून भी मिलेंगी आपको, बेम्बनॉड, बेम्ब जो आपको बेम्बनाड झील मिलेगी आपको, ये एक लेगून है, ठीक है। और केरल में लेगून को क्या कहते हैं, कयाल कहते हैं। जैसे उड़ीसा में चिल्का, चिल्का लेक है, लेगून लेक है, लेकिन उसको लेगून ही कहेंगे, और यहाँ पे कयाल कहते हैं केरल में लेगून को, ठीक है। अष्टमुड़ी झील है। और इधर आएंगे तो इधर आपको तमिलनाडु वाला जो ये कॉस्ट दिखेगा, ये पूरा कॉस्ट कौन सा है, ये पूरा कॉस्ट, कॉस्ट आपका कोरोमंडल तट है। और यहाँ पे कोरोमंडल में आप पढ़ चुके हो कब होती है बारिश, सर्दियों में, जब नवंबर दिसंबर में यहाँ पे बारिश होती है नॉर्थ ईस्ट मानसून की वजह से, ठीक है। और फिर आप ऊपर जाएंगे तो आपको ऊपर मिलेगा कौन सा, उत्तरी सरकार तट, जिसे नॉर्दर्न कैकरस बोलते हैं। और इसके बाद आपका उत्कल प्लेन मिलेगा। तो देखिए आप वापस हम अपने क्वेश्चन पे आते हैं। तो क्वेश्चन पे जब हम वापस आएंगे तो देखेंगे क्या है, ये देखिए आपका कोकनन कॉस्ट, तो ये तो था वेस्टर्न कॉस्ट पे, कन्नर ये भी था, मालाबार ये भी था, कोरोमंडल आपका पार्ट नहीं था। कोरोमंडल कहाँ पे है, ये आपके ईस्टर्न कॉस्ट का, ईस्टर्न कॉस्ट का पार्ट है, ईस्टर्न कोस्टल प्लेन का पार्ट है। तो अब एलिमिनेशन से अगर देखें कोरोमंडल के बारे में, अगर देखो दो तो सब में है तो दो तो होगा ही होगा, एलिमिनेशन से करके देखें दो सब में है तो दो तो आपका क्वेश्चन आंसर में होगा ही, ठीक है। अब दो सब में है, बात कर रहा है कोरोमंडल कॉस्ट की, चार एलिमिनेट कर दो क्योंकि चार आपको पता है कहाँ, ईस्टर्न कॉस्ट पे, तो चार एलिमिनेट होके ये चला गया, ये चला गया, बचे तीन आंसर। अब आपको वन टू तो दोनों में है, कोकनन है, मालाबार आपका केरल में पड़ता है, तो केरल कहाँ है, वेस्टर्न इंडिया के, पेनिनसुलर इंडिया के वेस्टर्न पार्ट पे है, तो आपका आंसर क्या बन जाएगा, आपका आंसर बन जाएगा बी ऑप्शन, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा अच्छे से। इस टाइप के क्वेश्चन आपके यूपीएससी स्टेट पीसीएस में पूछ लिए जाते हैं और वन लाइनर क्वेश्चन इस पे बना के आपका एसएससी जैसे बाकी एग्जाम है वहां पे भी पूछ लिया जाता है। आपसे कोरोमंडल पे पूछ लिया जाएगा, कोरोमंडल कहाँ पे है, ईस्टर्न कोस्ट प्लेन पे है, वेस्टर्न कोस्ट प्लेन पे है, या आपका ऊपर जो आपका सुंदरबन डेल्टा है वहां पे है, ऐसे करके पूछ लेंगे। कैसे भी घुमा के क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे। यहाँ पे कोरोमंडल कॉस्ट पे आपसे पूछ लिया, भारत का वो कौन सा कोस्टल रीजन है जहां पर अक्टूबर और दिसंबर, नवंबर और दिसंबर में बारिश होती है, तो कोरोमंडल, ये हम समझा चुके हैं आपको पिछले कई लेक्चर में। अब आपको पिछले लेक्चर देखने होंगे तो आप उसमें समझ जाएंगे अच्छे से। चलिए हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे पहुंचते हैं। तो देखो ये कन्नर कॉस्ट था, ये ऊपर वाला जो कॉस्ट है ये आपका कोकरण कॉस्ट है और नीचे वाला आपका मालाबार है, और ये आपका कोरोमंडल है, ये आपका नॉर्दर्न तट है, उत्कल है। उत्कल मतलब आपका उड़ीसा वाला। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the state of Manipur and the state of Nagaland is separated by which of the following hill range. मतलब आपका, अगर आपने नॉर्थ ईस्ट का मैप अच्छे से देखा है तो आप बता ले जाएंगे। फिर इस क्वेश्चन को करने की कोशिश कीजिए। अगर आपने हिल्स देखी हैं, मैपिंग की है अच्छे से, तो आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है ये। कह रहा है मणिपुर और आपका नागालैंड स्टेट है, वो उन दोनों स्टेट के बीच में एक हिल है, यहाँ पे एक हिल है। अब उस हिल का नाम क्या है? अराकान हिल है, मणिपुर हिल है, पटकाई हिल है या बरेल हिल है। बरेल या बरेल, बराइल, जो भी है। चार ऑप्शन दिए गए। अब वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद से अटेंड करने की कोशिश कीजिए अगर आपने अच्छे से मैपिंग देखी है, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन आपके यूपीएससी में बहुत पूछे जाते हैं ऐसे मैप बेस्ड, और पिछले साल से आए जा रहे हैं, इस टाइप के क्वेश्चन बहुत आते हैं। चलिए क्वेश्चन को अटेंड करने की कोशिश कीजिए। हम देखते हैं फिलहाल इसका आंसर क्या है, तो हम देखते हैं मैप पे। आंसर तो इसका बरेल हिल्स होगा। देखो हम अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश में आपको हिल मिलेगी डाफला हिल्स, मिशमी हिल्स, यहाँ पे आपको अबोर हिल्स, अबोर हिल्स, ये आपकी पटकाई हिल्स, ये भी अरुणाचल प्रदेश में है, अरुणाचल प्रदेश में है। और ये आपकी नागा हिल्स नागालैंड में है, और ये आपकी मीजो हिल्स मिजोरम में है, आपकी मणिपुर हिल्स, मणिपुर हिल्स, और ये आपकी बरेल हिल्स मिलेंगे। और बरेल हिल्स क्या असम में है, और बरेल हिल्स असम में क्या है, highest hill range of the Assam, Assam की सबसे ऊंची हाईएस्ट हिल रेंज है बरेल हिल्स। मेघालय में आ जाइए, सबसे ज्यादा बारिश यहाँ पे होती है, साउथ वेस्ट मानसून यहाँ पे स्ट्राइक करती है, बे ऑफ बंगाल की जो उसकी शाखा है वो यहाँ पे स्ट्राइक करती है, और यहाँ पे सबसे ज्यादा बारिश होती है इनके इस साइड। तो गारो खासिया जलती है, ऑर्डर में देख लो वेस्ट टू ईस्ट, गारो पहले पड़ेगी, फिर खासिया पड़ती है, फिर जैंतिया पड़ती है। मिकिमिर हिल्स आपकी ब्रह्मपुत्र के रीजन में पड़ेगी, प्लेन साइड में पड़ेगी। तो ये सारी, अच्छा इनके जो नाम है ना, जो नॉर्थ ईस्ट में आपकी जो भी माउंटेन हिल्स हैं, माउंटेन्स हिल्स हैं, तो उनकी जो नेम है, नेमिंग है, वो किसके नाम पे है? उनकी नेमिंग होती है वहां के ट्राइब्स के नाम से। ट्राइबल जो कम्युनिटी होती हैं उन ट्राइबल कम्युनिटी के नाम पर उन हिल्स के नाम पड़े। अब ये गारो हिल्स हैं, यहाँ पे मेघालय में गारो ट्राइब्स रहते हैं, खासी, जंतिया, जैसे नागा टाइप्स, तो नागा लोग रहते हैं, नागा हिल नाम डाल दिया उसका, तो ये है। तो ये रहे थे आपके चार आंसर। तो आंसर आपका क्या होगा? बरेल। पटकाई आपने देख लिया अरुणाचल प्रदेश में है, मणिपुर आपने देख लिया मणिपुर में है, और, अ, आराकाम आप देख लें तो हिमालय क्या होता है, जब हिम, हिमालय ईस्टर्न हिमालय इधर आता है तो ये जैसे ही अरुणाचल प्रदेश के इधर आता है तो ये मूव कर जाता है और, और इसकी डायरेक्शन चेंज हो जाती है। अब इसकी डायरेक्शन कैसी होगी, साउथ, अ, आपकी हो गई साउथ वेस्ट मान, और फिर यही आपका कहाँ जाता है, अंडमान निकोबार जो आइलैंड है वो इसका हिमालयन माउंटेन अराकान का ही क्या है, एक पार्ट है। वो पहले जाके, अ, सबमर्ज हो जाता है, फिर जो हमारे वो वहाँ पे चैन्स है ना, जो हमारे अंडमान निकोबार आइलैंड, फिर यही वाला जो अराकान माउंटेन रेंज है ये क्या होती है, ऊपर ऊपर आ जाती है उथल के, तो वो हमारा अंडमान निकोबार आइलैंड बन जाता है, तो इसी का पार्ट है वो, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन अच्छा समझ में आया होगा। तो आंसर हमारा क्या है, बरेल हिल्स हो गया। बरेल हिल्स के बारे में देख लो तो बरेल हिल्स क्या है, ये सेपरेट करती है मणिपुर स्टेट को नागालैंड से, और ये कहाँ असम में पाई जाती है, और ये असम और ये बॉन्ड बाउंड्री लाइन पे पाई जाती है इसके, ठीक है। और Barail hill is the highest hill range in the Assam, ये सबसे ऊंची, अ, हिल रेंज है असम की। तो चलिए उम्मीद करता हूँ आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। अब, अ, नेक्स्ट हम चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following state has the highest mangrove cover in India. देखो highest mangrove cover in India बात हो रही है, इंडिया में सबसे ज्यादा जो हाईएस्ट मैंग्रोव है वो कहाँ पे है, ऑर्डर में बताने हैं। चार स्टेट दिए गए हैं, गुजरात, वेस्ट बंगाल, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु। तो चलिए वीडियो को पॉज कीजिए, खुद से अटेंड करिए क्वेश्चन को। अब मैंग्रोव क्या है, अगर आपको मैंग्रोव के बारे में पता होगा तो आप क्वेश्चन को कर ले जाएंगे। जैसे हिंदी में मैंग्रोव कहते हैं, मैंग्रोव ये एक वेजिटेशन है, और ये कहाँ पाई जाती है, इसके फॉरेस्ट होते हैं, कहाँ पे आ जाते हैं, ये कोस्टल रीजन में पाई जाती है, कोस्टल रीजन में। और ये कैसे सलाइन वाटर में पाई जाती है, आई मीन खारे पानी में, लवणीय है, खारे पानी में मिलती है। लेकिन ऐसा नहीं है कि फ्रेश वाटर में भी मिलती है, फ्रेश वाटर में भी मिलती है, मीठे पानी में भी मिलती है, फ्रेश वाटर में भी मिलती है, लेकिन इसकी प्रोडक्टिविटी सबसे अच्छी सलाइन वाटर में होती है। फ्रेश वाटर में इसकी प्रोडक्टिविटी बहुत लो होती है, इसकी, इसके जो प्लांट है वो उसकी वेजिटेशन की प्लांट है जो भी उसकी हाइट कम मिलेगी, बहुत मतलब ज्यादा नहीं, लेकिन अच्छी प्रोडक्टिविटी सबसे ज्यादा जो मतलब इसकी जो कंडीशंस हैं जहाँ पे इसका हैबिटेंट टाइप का है तो वो क्या है, सलाइन वाटर है, ये कोस्टल रीजन में मिलेगा। तो चार आपको कोस्टल रीजन भारत के दिए गए हैं, एक तो आपको गुजरात दिया गया, दूसरा आपको वेस्ट बंगाल, तीसरा आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु। तो यहाँ पे हमको देखना है ऑर्डर में। अच्छा, इस टाइप के क्वेश्चन आपके एसएससी, स्टेट पीसीएस इस टाइप के एग्जाम में बहुत पूछ लिए जाते हैं। मैंग्रोव के बारे में पूछ लेगा आप, जैसे सिंपल क्वेश्चन है ये, एसएससी लाइक क्वेश्चन है ऐसा। स्टेट पीसीएस में भी आपसे इस टाइप का सवाल पूछ दिया जाएगा। वेरियस स्टेट पीसीएस हैं जो भी, तो उनमें आपसे इस टाइप का सवाल बन जाता है। चलिए खुद से अटेंड कीजिए, देखते हैं हम इसका आंसर क्या है। ये रहा हमारा भारत का नक्शा और ये रहा हमारा eastern coastal plain, eastern coastal plain, और ये रहा हमारा वेस्टर्न। ईस्टर्न में हमने देखा तो ये हमारा सुंदरबन भारत में है और सुंदरबन डेल्टा का मैक्सिमम पार्ट आपका कहाँ है, वो आपका बांग्लादेश में है, और उसका थर्टी परसेंट समथिंग आपका कहाँ है, भारत में। तो भारत में जो कोस्टल रीजन है यहाँ पे आपके मैंग्रोव पाए जाते हैं। तो ये वाला आपको ये दिख रहा होगा अच्छे से, पीडीएफ में भी प्रोवाइड कर दिया गया। तो सबसे ज्यादा मैंग्रोव कहाँ होंगे, सबसे ज्यादा मैंग्रोव आपके भारत में वेस्ट बंगाल में पाए जाते हैं, सुंदरबन डेल्टा। इसके बाद सेकंड नंबर पे आपके आता है गुजरात, और थर्ड नंबर पे आता है आपका अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, और फोर्थ नंबर पे आपका, आपका आंध्र प्रदेश, और फिफ्थ पे आता है आपका उड़ीसा, और सिक्स पे आता है आपका महाराष्ट्र, और सेवन पे तमिलनाडु, और फिर आता है आपका गोवा, इसके बाद कर्नाटका, और इसके बाद केरला सबसे लास्ट। तो ये देखो स्टार्ट सारे नहीं याद करने आपको, स्टार्टिंग के आप तीन याद कर सकते हैं, ऑर्डर में लगाने को आ सकते हैं कभी कभार ये, ठीक है, maximum to max to min लगाने को आ सकते हैं। और सबसे कम मैंग्रोव आपके केरल में पाए जाते हैं, और सबसे ज्यादा आपके वेस्ट बंगाल में, और फिर गुजरात में, अंडमान निकोबार और आंध्र प्रदेश में, ठीक है। अब थोड़ा मैंग्रोव के बारे में जान लेते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर हमने देख ही लिया, इसका आंसर वेस्ट बंगाल होगा, क्योंकि हमें सबसे ज्यादा पूछा भारत में। और ये क्या है, ये पूरा सुंदरबन है, और सुंदरबन थर्टी परसेंट पार्ट आपका इंडिया में है, सेवेंटी परसेंट पार्ट आपका बांग्लादेश में है, थर्टी परसेंट इंडिया में। तो मैंग्रोव है as a speed breaker work करते हैं, सुनामी कोस्टल जो भी रीजन है उसकी सिक्योरिटी करते हैं एक टाइप की, मतलब उसको प्रोटेक्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दिया गया आपका West Bengal has the highest mangrove cover, लगभग 42.45% इंडिया में वेस्ट बंगाल में आपके क्या पाए जाते हैं, मैंग्रोव। फिर गुजरात में आ जाओ तो गुजरात में 23.66% आपके पाए जाते हैं मैंग्रोव, तो ये परसेंटेज याद रखो, अप्रॉक्स है, ठीक है। इसके बाद mangrove was found only along sheltered coast line, आपकी जो शेल्टर्ड कोस्ट लाइन है वहां पे पाए जाते हैं within the tropic and sub tropical latitude because they can not withstand freeze temperature. मतलब ये आपके ये ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन में ही पाए जाते हैं मैंग्रोव। ये भी एक खासियत है, जो मैंग्रोव हैं आपके वो कहाँ पाए जाते हैं? वो आपके ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल, मतलब सब ट्रॉपिकल जिसे कहते हैं उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्र में ही पाए जाते हैं। ये आपके पोल्स के पास नहीं पाए जाएंगे, ये आपकी वेजिटेशन आपको कहाँ नहीं पाई जाएगी, आप टेम्परेट जोन में नहीं पाई जाएगी, क्योंकि यह वहां पे फ्रीड जोन आ जाता है और ये वहां पे सर्वाइव नहीं कर पाते हैं। ठीक है, they share the unique capability of growing within the reach of the tides in the salty soil. और सैल्टी सॉइल एक यूनिक कैपेसिटी है, सैल्टी सॉइल में पाए जाते हैं। तो अब यहाँ पे देखें, Asia has the largest number of mangrove world wide. दुनिया में सबसे ज्यादा अगर मैंग्रोव हैं तो आपके एशियन कॉन्टिनेंट पे हैं, एशिया में है, और वो भी South Asia coverage 6.8% of world mangrove cover. और वो भी आपका साउथ एशिया, साउथ एशिया में कौन सा आ जाता है? भारत आ जाता है आपका, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, ये सब साउथ एशिया के पार्ट है। ठीक है, तो साउथ एशिया में आपका 6.8% कवर करता है मैंग्रोव। वहीं इंडिया कंट्रीब्यूट पूरी एशिया का मैंग्रोव में कंट्रीब्यूट करता है 45, सबसे ज्यादा साउथ एशिया में इंडिया में पाए जाते हैं मैंग्रोव, 45.8% मैंग्रोव पाए जाते हैं आपके। तो चलिए उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा। आंसर क्या बना इसका? आंसर बना वेस्ट बंगाल। अब ये होते हैं मैंग्रोव के पेड़। मैंग्रोव देखो इनकी रूट्स दिखती हैं, ये सलाइन वाटर है, ओशियन वाटर है या सी वाटर है, और ये इनकी रूट्स ऐसी होती हैं और ये बहुत ही ज्यादा स्पीड ब्रेकर की तरह काम करती है। पानी जो भी आता है वो क्या आता है, कोस्टल रीजन को क्या करते हैं, ये कोस्टल रीजन को प्रोटेक्ट करते हैं। क्या करते हैं? प्रोटेक्ट करते हैं, संरक्षण करते हैं। किसका? कोस्टल रीजन का, कोस्टल प्लेन का। तो उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। This is the second last question and the great one horn Indian rhino is rounded. मतलब आपको एक सींग वाला गैंडा, एक सींग वाला गैंडा जिसे कहते हैं ग्रेट वन हॉर्न राइनो, ये आपका पूछा गया, चार ऑप्शन दिए गए हैं। ये आपका कहा गया पहले जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क में पाया जाता है, कान्हा नेशनल पार्क में पाया जाता है, काजीरंगा नेशनल पार्क में पाया जाता है, या Periyar game sanctuary, Periyar tiger reserve, इसको टाइगर रिजर्व भी बोल सकते हैं, इसको भी काजीरंगा टाइगर रिजर्व भी है ये, और ये एक नेशनल पार्क भी है। ठीक है, तो चलिए पहले तो यहाँ पे एक क्वेश्चन और बन जाता है कि जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ है, आपको लोकेशंस पता होनी चाहिए, कौन सा नेशनल पार्क कहाँ पे है, कान्हा। अब इस टाइप के क्वेश्चन आपको क्या है, अब देखिए क्वेश्चन यहाँ पे इसी क्वेश्चन में हम देख लेते हैं कितने टाइप के क्वेश्चन, अभी इसको हम सॉल्व करेंगे। फिलहाल अभी ये देखो कि इस क्वेश्चन को कितने टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं। एक तो आपसे यहाँ पूछ लेगा कि इनको ऑर्डर में लगाने को दे देगा कि इनको नॉर्थ टू साउथ या वेस्ट टू ईस्ट या ईस्ट टू वेस्ट या साउथ टू नॉर्थ लगाओ। कि अब आपको लोकेशन पता होनी चाहिए जी जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क आपका कहाँ है, कान्हा नेशनल पार्क कहाँ है, काजीरंगा कहाँ है, पेरियार कहाँ है। अगर आपको लोकेशन पता तो इनको ऑर्डर में लगा सकते हो। एक टाइप का ये क्वेश्चन बन गया आपका। एक क्वेश्चन वन लाइनर क्वेश्चन पूछ देगा पेरियार नेशनल पार्क आपका कहाँ पे है, या आपसे क्वेश्चन पूछ देगा जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क से कौन सी नदी बहती है, किस नदी के आसपास है, या पेरियार जो नेशनल पार्क टाइगर रिजर्व है उससे कौन सी नदी बहती है, काजीरंगा के पास से कौन सी नदी बहती है। तो इस टाइप के आपके, आपको एक पॉइंट को लेके कई डायरेक्शन से सोचना होगा, तब आप एग्जाम पर्सपेक्टिव से क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे आपको ये एक क्वेश्चन, मेरा एक क्वेश्चन ये देने का मतलब ये नहीं ये क्वेश्चन यही आ जाएगा, ऐसा नहीं आ जाएगा। यहाँ पे आपको इंफॉर्मेशन कलेक्ट करनी है और इंफॉर्मेशन ये है कि आप किस कितने टाइप से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, किस टाइप, कितने टाइप से ये क्वेश्चन आ सकता है आपके पास। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे great one horn Indian rhino की बात करते हैं। तो हम वीडियो को पॉज कीजिए और पहले खुद से अटेंड कीजिए कि एक सींग वाला गैंडा कहाँ पाया जाता है, फिर इसके बाद हम देखते हैं। ठीक है, तो चलिए ये रहा हमारा आंसर, ये है एक सींग वाला गैंडा। देखो इसके मुंह के ऊपर जो है ना एक सींग दिख रहा होगा, हॉर्न जिसे कहते हैं हॉर्न। अब देखो पांच टाइप की राइनोज की क्या होती हैं स्पीसीज पाई जाती है पूरी दुनिया में, जिसमें व्हाइट और ब्लैक राइनो है आपके अफ्रीका में पाए जाते हैं। बाकी तीन राइनो जो ग्रेट वन हॉर्न राइनो जिसकी बात हो रही थी, जावा एंड सुमात्रियन राइनो, जो तीन स्पीसीज आपकी एशिया में पाई जाती हैं। ये इनके रहे आईयूसीएन रेड लिस्ट वाले status. Black rhino critically endangered but smaller of two African species, okay. White rhino near threatened है आपका, और ये जावन क्रिटिकल एंडेंजर्ड, ये आपको अच्छे से देखना होगा। ठीक है, सुमात्रन रिवीजन के तौर पे इनको बार बार देखना होगा तो आपको याद हो जाएंगे। ठीक है, अब यहाँ पे बात करते हैं only great one horn rhino found in India, ये केवल इंडिया में पाया। अब देखो अभी हमने क्या बताया, ऊपर लिखा है इंडिया में तीन, जो पांच पूरी दुनिया में है उनमें से तीन इंडिया में, तीन एशिया में है। तो एशिया के भी तीन में से एक जो वन हॉर्न राइनो है जिसकी हमें क्वेश्चन में भी डिमांड है, तो वो कहाँ है, केवल इंडिया में पाया जाता। और इंडिया में वो कहाँ पाया जाता है बेटा, इंडिया में वो आपका मिलता काजीरंगा नेशनल पार्क। सबसे ज्यादा आपको काजीरंगा नेशनल पार्क में मिलता। बाकी आपकी पेवितोरा वाइल्ड लाइफ रिजर्व में भी मिलता है, राजीव गांधी ओरंग नेशनल पार्क में भी मिलता है, और काजीरंगा तीनों में मिलता है, लेकिन आपका सबसे ज्यादा मिलता है आपका Kaziranga national park and tiger reserve. तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, काजीरंगा नेशनल पार्क या टाइगर रिजर्व, गेम सेंचुरी भी बोल सकते हैं। अब हम थोड़ा चारों के बारे में थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं। तो चारों के बारे में अगर हम थोड़ा थोड़ा देखें तो चलिए, अब हम पहले देख लेते हैं जिम कॉर्बेट, हमारा ऑप्शन था Jim Corbett national park. Jim Corbett national park की बात करें बेटा तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क क्या है, इसको ये स्टैब्लिश किया गया था कब? ये स्टैब्लिश हुआ था 1936 में एज ए, कैसे, as a hailey national park, as a hailey national park establish किया गया था कब? 1936 में। और क्यों स्टैब्लिश किया गया था? ये जो इंडेंजर्ड था, इंडेंजर्ड बंगाल जो टाइगर थे उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए इसको 1936 में स्टैब्लिश किया गया था, इंडेंजर्ड बंगाल टाइगर को प्रोटेक्ट करने के लिए। और इसका नाम पहले हैली नेशनल पार्क था, बाद में इसका नाम चेंज होकर जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क पड़ गया। अच्छा, ये क्या है? ये जो नेशनल पार्क है ये एक प्रोजेक्ट चला था, project tiger, project tiger reserve 1973, उसके अंदर आने वाला ये पहला फर्स्ट नेशनल पार्क था। कौन सा? हमारा जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। और इंडिया का ये सबसे पहला नेशनल पार्क है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। और इसके बीच से एक रिवर जाती है, इस, इससे आसपास से एक रिवर पास होती है जिस रिवर का नाम है रामगंगा। अब इस गंगा रिवर ये क्या है? Ramganga is a tributary of, tributary of Ganga. ठीक है, तो ये तो था जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। अब हम दूसरा नेशनल पार्क दे ले, देख लेते हैं। दूसरा नेशनल पार्क है आपका Kanha national park. Kanha national park बेटा आपका कहाँ है? इसको टाइगर रिजर्व भी कहते हैं, ये एक टाइगर रिजर्व भी है। और ये कहाँ है? ये एमपी में है। एमपी के दो डिस्ट्रिक्ट हैं, एक आपका मंड मंडला और दूसरा आपका बालाघाट। ये दो डिस्ट्रिक्ट हैं, इन दो डिस्ट्रिक्ट, एमपी के दो डिस्ट्रिक्ट में आपका कान्हा नेशनल पार्क पाया जाता है। और ये क्या है? ये सबसे लार्जेस्ट नेशनल पार्क है in the central India. It is the largest national park of central India. ये तो इंफॉर्मेशन थी, ठीक है। अब वहीं हम एक बाकी दो के बारे में बात करें तो एक हमारा काजीरंगा बचा। कौन सा बचा? काजीरंगा, जो हमारा ऑप्शन भी था काजीरंगा नेशनल पार्क, और या टाइगर रिजर्व भी है एक। तो इसके बारे में हम बात करें कि ये काजीरंगा नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व पे, तो काजीरंगा नेशनल पार्क क्या है बेटा? काजीरंगा नेशनल पार्क है ये आपका असम में मिलेगा। कहाँ मिलेगा? ये आपका असम में मिलेगा देखने को। और असम ये क्या है? ब्रह्मपुत्र जो वैली है उसके फ्लड प्लेन में पाया जाता है, मतलब ब्रह्म ब्रह्मपुत्र जो घाटी है, वैली है, उसके क्या है, उसके फ्लड प्लेन में पाया जाता है, बाढ़ के मैदानी क्षेत्रों में पाया जाता है, जो फ्लड प्लेन है वहां पाया जाता है। अभी हम देखेंगे मैप पे काजीरंगा को और अच्छे से, ठीक है। तो ये देखो 1974 में क्या हुआ था, उन्नीस सौ चौहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी फोर में इसको नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया और दो टू थाउजेंड सेवन में इसको टाइगर रिजर्व डिक्लेयर कर दिया गया। और ये एक यूनेस्को की, यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का क्या है, पार्ट है, हेरिटेज साइट का एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। कब हुआ था, 1985 में। और इसको एक दर्जा और मिला है काजीरंगा को, इसको रिकॉग्नाइज किया गया, रिकॉग्नाइज किया गया, किस बात में रिकॉग्नाइज किया गया, इसको रिकॉग्नाइज किया गया as a important world, as a important world area, किसके द्वारा, by world, world life international द्वारा, वर्ल्ड लाइफ इंटरनेशनल द्वारा इसको as a world area, important world area international द्वारा वर्ल्ड एरिया डिक्लेयर किया गया। अब एक और है हमारा, उसको भी देख लेते हैं, वो हमारा पेरियार, पेरियार टाइगर रिजर्व। और पेरियार टाइगर रिजर्व कहाँ मिलेगा आपको, केरला मिलेगा, इडुक्की डिस्ट्रिक्ट, दो डिस्ट्रिक्ट में पाया जाता है, एक तो इडुक्की डिस्ट्रिक्ट है, एक आपका और डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। तो ये वेस्टर्न घाट में आपको देखने को मिलेगा, वेस्टर्न घाट में आपको मिलेगा। और पेरियार इसका नाम क्यों पड़ा, क्योंकि इसके बीच से पेरियार रिवर पास होती है, पेरियार रिवर की वजह से इसका नाम क्या पड़ा, पेरियार पड़ा। तो उम्मीद करता हूँ ये चारों आपको समझ में आए होंगे। अब हम देख लेते हैं मैप पे थोड़ा काजीरंगा नेशनल पार्क को। तो देखो दोस्तों, ये रहा हमारा काजीरंगा नेशनल पार्क, ये रहा हमारा प्यारा भारत, और प्यारे भारत के नॉर्थ ईस्ट स्टेट में चलेंगे। और ये रहा हमारा असम, और असम में ये रेड वाला आप कर्सर देख रहे होंगे, ये रहा हमारा काजीरंगा नेशनल पार्क। तो ये आपकी जो ब्लू कलर की दिख रही है आपकी ब्रह्मपुत्र रिवर है। ब्रह्मपुत्र रिवर के फ्लड प्लेन में ही आपका नीचे आपको साउदर्न पार्ट में असम में मिलेगा आपको काजीरंगा नेशनल पार्क, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आएगा मैप पे। चलिए हम अपने क्वेश्चन पे दोबारा वापस चलते हैं। तो हमारा आंसर क्या होगा यहाँ पे, आंसर होगा काजीरंगा नेशनल पार्क। और इस क्वेश्चन के माध्यम से हमने Corbett national park, Kanha national park, Periyar national tiger reserve, Kaziranga national park and tiger reserve, इन दो चारों के बारे में जान लिया। और हमने ये भी जाना कि ब्लैक जो हमारे राइनो राइनो है ना, पूरी दुनिया में पाँच स्पीसीज हैं, जिनमें से दो अफ्रीका में है और तीन आपकी एशिया में है, और एशिया के भी साउथ एशिया में है, और साउथ एशिया की भी एक है जो वन हॉर्न राइनो है, वो आपकी इंडिया में केवल पाई जाती है, वो भी कहाँ, काजीरंगा नेशनल पार्क में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्ल्ड मैपिंग पे, जो डेली बेसिस की तरह हम लास्ट क्वेश्चन देखते हैं वर्ल्ड मैपिंग पे। Write down in which of the following statement about the Tropic of Cancer. यहाँ पे आपको ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के बारे में पूछा है, मतलब कर्क रेखा। अब कर्क रेखा क्या है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर क्या है, इसके बारे में थोड़ा हम डिटेल से जानेंगे। फिलहाल तो हमारे तीन स्टेटमेंट है और हमसे यहाँ पे क्या पूछा, करेक्ट पूछा, इस पे जरूर गौर करना। पता लगे आप क्वेश्चन तो अटेंड कर लें लेकिन टिक आप गलत मार दें, इनकरेक्ट करेक्ट के चक्कर में पढ़े ही ना, कॉन्फिडेंट, इतने कॉन्फिडेंस में आ जाए। तो पहला स्टेटमेंट है Tropic of Cancer pass through only Africa and Asia continent. Okay, कह रहा है कि जो कर्क रेखा है वो आपकी पास होती है केवल, एक्सट्रीम वर्ड आ गया बच्चों, एक्सट्रीम वर्ड क्या है, ओनली। और यूपीएससी ऐसे स्टेटमेंट को बहुत जल्दी नकारती है, 98%। तो यहाँ पे है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, जो कर्क रेखा है आपकी केवल अफ्रीका और एशिया कॉन्टिनेंट से ही पास होती, कॉन्टिनेंट मतलब महाद्वीप, केवल अफ्रीका और एशिया महाद्वीप से ही पास होती है। पहला स्टेटमेंट ये है। और दूसरा स्टेटमेंट है it is the 23 and half degree latitude situated in the southern hemisphere of the earth. मतलब ये कह रहा है कि ये साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री एंड हाफ लैटिट्यूड मतलब अक्षांश से पास होती है, ऐसा कह रहा है। कहां, वो भी साउदर्न हेमिस्फीयर, दक्षिणी गोलार्ध, अर्थ के दक्षिणी गोलार्ध से। चलिए दूसरा स्टेटमेंट भी समझ में आ गया। तीसरा स्टेटमेंट कह रहा है it is divide India mainland into equally parts. ये भारत का जो मेनलैंड है, भारत का जो आपने मैप देखते हो, हमारा जिस अखंड भारत की हम कल्पना करते हैं उसका जो मैप देखते हो, तो उसको ये इक्वली दो पार्ट में डिवाइड करता है। ठीक है, ये है। तो चलिए वीडियो को पॉज कीजिए और मैपिंग आपने अगर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के बारे में जाना होगा तो आप इस क्वेश्चन को कर ले जाएँगे, प्रयास कीजिए, बाकी तो हम देख ही रहे हैं। तो चलिए देखते हैं कर्क रेखा के बारे में। ये है हमारी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। क्या है ये? हमारी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। ये वाली जो ऊपर लाइन दिख रही है, अच्छा अब एक रफली मैप में अगर हम देख लें तो देखो ये है हमारी अर्थ। अर्थ को इक्वली टू पार्ट्स में डिवाइड करती है हमारी इक्वेटर, जिसे हम कहते हैं विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा, जो जीरो डिग्री से पास होती है।
ठीक इसके नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जाएंगे तो एक लाइन 23 degree and 23 and half degree latitude से पास होती है। अच्छा, ये इक्वेटर, कर्क रेखा, मकर रेखा, ये सारे अक्षांश रेखाएं हैं, लैटिट्यूड है, लॉन्गिट्यूड नहीं है। तो ये थोड़ा की पॉइंट, ये की वर्ड्स है ना, इन पे ध्यान रखना। ये 23 एंड हाफ डिग्री से पास होती है, जिसे कहते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, कर्क रेखा। और ठीक साउदर्न हेमिस्फीयर में 23 and half degree southern hemisphere से पास होती है, जिसे कहते हैं हम ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, जिसे कहते हैं मकर रेखा। ठीक है, तो ऊपर वाली जो आपको लाइन दिख रही है क्या है, ये है आपकी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, और नीचे वाली ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, बीच में आपकी इक्वेटर हो गई। तो पहला दूसरा स्टेटमेंट तो आपका यहीं से गलत हो जाएगा, क्योंकि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहां से पास होती है बच्चों, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होती है आपकी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर से, लेकिन क्वेश्चन में आपके दिया साउदर्न हेमिस्फीयर, दूसरा तो आपका गलत हो गया। अब जब गलत हो गया तो दूसरा बी, बी ऑप्शन आप क्या करोगे, ओ थोड़ा नंबरिंग गलत हो गई है, तो इसको हम डालें वन, इसको डालें टू और इसको डालें थ्री, तीन स्टेटमेंट हो गए। ओके, अब सही है। तो दो नंबर वाला गलत हो गया, दो गलत हो गया, तो दो क्योंकि करेक्ट ऑप्शन पूछा तो बी सी ऑप्शन होगा नहीं हमारा, बी ऑप्शन एलिमिनेशन से हट जाएगा। अब हमारे पास बचे हैं दो ऑप्शन, तीन तो दो तीनों दोनों में है, तो मतलब तीन तो हमारा ऑप्शन है अगर एलिमिनेशन से इसको किया जाए तो। अगर ये फिफ्टी फिफ्टी परसेंट पे अगर आप आ जाता है तो यूपीएससी मोस्टली एक्सट्रीम वर्ड में गलती हो जाता है, फिलहाल फिर भी हम देख रहे हैं। ठीक है, चलिए अब हम देखते हैं कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर आपके नॉर्दर्न हेमिस्फीयर से पास होती है कितने कॉन्टिनेंट से। सबसे पहले ये देखो, सबसे पहले ये आपके नॉर्दर्न नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंटल में जाती है, जिसमें दो कंट्री से पास होती है, Mexico and Bahamas. Bahamas is island country. ठीक है, फिर ये अटलांटिक ओशन में एंटर करती है, अटलांटिक ओशन के बाद फिर ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट में घुसती है, और अफ्रीका कॉन्टिनेंट में ये सबसे पहले घुसती है western Sahara country, Mauritania, Algeria, Mali, Libya, Niger और लीबिया, इजिप्ट। फिर आपकी एशिया में घुस जाती है, जिसमें आपकी वेस्टर्न एशिया का पार्ट जो है आपका सऊदी अरेबिया, सऊदी अरेबिया के बाद ये ओमान में, यूएई में जाती है, यूएई के बाद ओमान, फिर इंडिया में, इसके बाद म्यांमार, इसके बाद आपकी सीधी निकल जाती है ताइवान होते हुए। ठीक है, तो ये तो है। अब यहाँ पे दो कॉन्टिनेंट नहीं, कॉन्टिनेंट कितने हैं, तीन कॉन्टिनेंट है। क्वेश्चन में आपको ओनली टू बोले हैं, तो पहला आंसर पहला भी कट हो जाएगा, पहला कट हो जाएगा तो आंसर क्या आएगा, ओनली थ्री। तो तीसरा ऑप्शन आपका करेक्ट है, आंसर क्या हुआ, डी। आप देखो एलिमिनेशन से कितनी हेल्प मिलती है, एलिमिनेशन मेथड से आप अच्छा खासा क्वेश्चन, अच्छे खासे क्वेश्चन को आप अटेंड कर ले जाएंगे। अगर आपको फिफ्टी फिफ्टी परसेंट भी क्वेश्चन आता है तो आपको एलिमिनेशन से लगा के क्वेश्चन को अटेंड कर लेना चाहिए, छोड़ना नहीं चाहिए।
अब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के बारे में थोड़ा जानकारी देखते हैं। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर क्या है? This is a imaginary line, एक काल्पनिक रेखा है, ये पृथ्वी पे कहीं ड्रॉ नहीं है, बस हम अपनी सुविधाओं, हम जानकारी जो पा सकें, सुविधाओं, सुविधाओं के लिए क्या करते हैं, सुविधा अनुसार इसको मतलब स्टडी के लिए हम एक ड्रॉ कर लेते हैं। अब इक्वेटर है, इस है, और ये जो ये ट्रॉपिकल रीजन होता है आपका, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, इसके बीच में आपका पूरा साल सन की मूवमेंट रहती है, ठीक है। और इसीलिए यहाँ पे आपको ज्यादातर आपको साइक्लोनिक एक्टिविटी, सारी ट्रॉपिकल साइक्लोन, बहुत सारी एक्टिविटी देखने को मिलेंगी। और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की बात करें तो ये भारत को क्या है, दो इक्वली पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है। देखो भारत को ऊपर वाला पार्ट हो जा रहा है, नीचे है। भारत के कितने स्टेट से पास होती है ये भी देखो, छोटे मोटे क्वेश्चन है। तो भारत के एट स्टेट से पास होती है। कौन? Tropic of Cancer, eight state of India. तो कौन से, अगर वेस्ट से ईस्ट चलें तो सबसे पहले ये घुसती है गुजरात में, इसके बाद ये घुसती है राजस्थान में, इसके बाद एंटर करती है ये कहाँ, मध्य प्रदेश में, इसके बाद आपकी छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़, फिर झारखंड, झारखंड के बाद आपकी वेस्ट बंगाल, इसके बाद त्रिपुरा, और त्रिपुरा के बाद ये मिजोरम। तो भारत के इतने स्टेट से वेस्ट टू ईस्ट ऑर्डर में याद कर लो, और ये ऑर्डर है इसका वेस्ट टू ईस्ट या ईस्ट टू वेस्ट पूछ लेगा, क्योंकि इस पे यूपीएससी कई बार सवाल पूछ चुका है। फिलहाल प्रीवियस ईयर समथिंग पूछा गया था सवाल, इनमें कौन सी जो स्टेट की कैपिटल है, या चार शहर दे रखे थे कि जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के सबसे नजदीक है, तो रांची सबसे नजदीक है झारखंड की कैपिटल, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपके बन जाते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे। ऐसी कैप्रिकॉर्न है, अब कैंसर पे ये भी बन जाएगा कितनी वाटर बॉडी से पास होता है, या west to east water body. देखो अब यहाँ पे आपको क्वेश्चन की डायमेंशन देखनी होगी, कितने डायरेक्शन से क्वेश्चन को पूछा जा सकता है। आपको कुछ नहीं, वाटर बॉडी दे दी रखी होगी, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे क्वेश्चन पूछ देगा आपको, कहा west to east water body, चार वाटर बॉडी दे रखी हैं, जिसमें आपको कह देगा पैसिफिक ओशन, अटलांटिक ओशन, फिर आपको कह देगा रेड सी, आपको कह देगा पर्शियन सी, ठीक है। तो आपको क्या करना है, साउथ चाइना सी ये दे दिया, अब आपको वेस्ट टू ईस्ट लगाने हैं। अब आपने मैप, मैप पे अच्छे से देखा होगा तो इस क्वेश्चन को अटेंड कर ले जाएंगे। तो चलिए उम्मीद करता हूँ कि आपको पांच क्वेश्चन आज के पसंद आए होंगे अच्छे से। और ये हमारी TELEGRAM CHANNEL की लिंक जिसपे आपको ये वीडियो और पीडीएफ मिल जाएंगे दोनों, और ये हमारी INSTAGRAM CHANNEL की लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और यहाँ पे आप क्या कीजिए, ज्वाइन कर लीजिए, जहाँ बेसिस आपको जो भी इन्फॉर्म क्वेश्चन है क्विजेज बेस पे आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे आपका रिवीजन के तौर पे आपको और भी इंफॉर्मेशन मिलती रहेगी। और हमारे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते रहिए। तो इसी नोट पे हम अपने वीडियो को फिनिश करते हैं। गॉड ब्लेस यू ऑल। जय हिंद।